Hello friends, आज मैं आपके साथ जो प्लान शेयर करने जा रहा हूँ, इसका जो प्लॉट साइज है, मतलब हमारा जो प्लॉट का डायमेंशन है, ये है 35 feet in width into 47 feet in length equal to 1645 square feet का ये हमारा प्लॉट है। ठीक है, तो इसमें मैंने एक 4 BHK वाला house plan ड्रॉ किया हूँ। ठीक है, जो साउथ फेस का रहेगा, मतलब ये एक दक्षिणमुखी घर का नक्शा है। तो मैंने ऑलरेडी ये प्लान ड्रॉ कर लिया हूँ। अभी मैं इसे वॉल फिलिंग करूँगा, डोर्स वगैरह विंडो वगैरह सब कुछ प्रोवाइड करूँगा और आगे आपको एक एक करके डिटेल्स में बताऊँगा। तो पहले मैं इसे वॉल फिलिंग कर लेता हूँ। ओके, तो यहाँ पे जितना हमारा 9 इंच का दीवार है इसे मैंने फिलअप कर लेता हूँ। तो पहले ये वाला दीवार जो फिलअप किया ब्लू कलर में, ये हमारा 9 इंच का रहेगा। तो सारे 9 इंच का दीवार को मैं ब्लू कलर में हाईलाइट कर दूंगा। ठीक है, ये भी हो गया 9 इंच का दीवार। तो ऐसे करके मैंने पहले जितना हॉरिजॉन्टल वाल दिख रहा है आपका ड्राइंग में, जो हमारा वीडियो में, इसे मैं पहले हाईलाइट कर दूंगा। ठीक है, और ये जो गैप छोड़ रहा हूँ ये सब विंडो और वेंटिलेटर है और डोर्स वगैरह। और ये रहा हमारा एक पार्टीशन वाल जो 5 इंच का रहेगा, मैंने जो रेड कलर में हाईलाइट किया, ये वाला भी 5 इंच का रहेगा। यहाँ पे हमारा 9 इंच का दीवार का ज़रूरत नहीं है। इसके बाद इधर भी मैंने पहले 9 इंच का दीवार को हाईलाइट कर दूंगा और उसके बाद 5 इंच का दीवार को हाईलाइट करूंगा। जैसे मैंने पहले किया था जो हॉरिजॉन्टल वाल को, इसी तरह मैंने आपका वीडियो में जो वर्टिकल वाल दिख रहा है इसे भी ऐसे ही करते जाऊंगा। ठीक है, तो ये हो गया हमारा वॉल्स। तो फ्रेंड्स, ये जो मैंने प्लान बनाया हूँ ये एक सब्सक्राइबर का रिक्वायरमेंट को बेस करके बनाया हूँ, जिसने अपना प्लॉट का साइज और जो रिक्वायरमेंट है इसे मैंने एक वीडियो पे कमेंट करके भेजे थे, तो इसी के हिसाब से मैंने पूरा ये प्लान बनाया हूँ। ठीक है, तो यहाँ पे भी मैंने 5 इंच का दीवार रख लिया। ओके, इसके बाद हम क्या करेंगे, ग्रीन कलर में विंडोज वेंटिलेटर वगैरह जितना छोड़े हैं इसे हाईलाइट कर देंगे। ये हो गया हमारा विंडोज।
ठीक है, ये छोटा सा वेंटिलेटर है और यहाँ पे विंडो, ठीक है, और यहाँ पे भी विंडो। और ये वाला हमारा ओपन रहेगा, ऊपर में छत रहेगा, नीचे बीम रहेगा और ये वाला ओपन रहेगा, तो इसे भी मैंने ग्रीन कलर कर देता हूँ। इसके बाद ये हमारा बड़ा सा दस फीट वाला रहेगा हमारा शटर। और इसके बाद कर लेंगे, ये रहेगा हमारा ग्रिल, जो लाइनिंग किया मैंने, ये रहेगा ग्रिल। इसके बाद यहाँ पे रहेगा डोर, तो इसे करके मैंने सारे डोर्स को प्रोवाइड कर देता हूँ। तो यहाँ पे मैंने जो फोर बी एच के वाला बनाया हूँ, ये आप 3bhk के साथ एक दुकान भी कर सकते हैं, एक Shop भी बना सकते हैं और आप चाहे तो 4bhk भी बना सकते हैं, आपका मर्जी। तो इसी के हिसाब से मैं ये, मेरा एक प्रपोजल प्लान है। तो फ्रेंड्स, ये रहा आपका पूरा प्लान। अभी मैं इस प्लान के बारे में आगे आपको डिटेल्स में बताऊंगा, लेकिन इससे पहले मेरा एक छोटा सा रिक्वेस्ट है कि आप मेरा चैनल में नया है या अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर देना। तो चलो इस प्लान के बारे में आगे मैं आपको डिटेल्स में बताता हूँ। ये है हमारा ईस्ट की दिशा, इधर वेस्ट, मकान के पीछे की तरफ रहेगा नॉर्थ की दिशा और आगे की तरफ रहेगा साउथ की दिशा। तो यहाँ पे जो हमारा प्लॉट का साइज है, ये नॉर्थ की साइड मतलब ईस्ट टू वेस्ट रहेगा 35 फीट चौड़ाई में, और ईस्ट साइड और वेस्ट साइड मतलब नॉर्थ टू साउथ रहेगा लंबाई में 47 फीट। ओके, तो यहाँ पे जो हमारा प्लॉट है, इसका प्लॉट का इधर और इधर दोनों तरफ पड़ोसी का मकान है और यहाँ पे वेस्ट की तरफ रोड है और साउथ की तरफ भी रोड है, रोड मेन रोड। तो ये हो गया हमारा एक कॉर्नर प्लॉट जिसका दोनों तरफ वेस्ट के साइड और साउथ के साइड में रोड है। ठीक है, तो हमने यहाँ पे ईस्ट की तरफ एक फीट का स्पेस छोड़े हैं, ठीक है, और नॉर्थ की तरफ भी पीछे की तरफ भी एक फीट का स्पेस छोड़ दिए हैं। ओके, इसके बाद यहाँ पे रहेगा हमारा एंट्रेंस, ये हो गया हमारा एंट्रेंस। जब हम घर को एंट्री करेंगे आपको मिलेगा एक पहला Car Parking, पार्किंग एरिया। यहाँ पे आप एक कार भी पार्किंग कर पाएंगे और इसके साथ साथ बाइक भी पार्किंग हो जाएगा। तो इसका चौड़ाई रहेगा 12 फीट 9 इंच और लंबाई रहेगा 15 फीट का। ठीक है, इसके बाद इधर बाहर की तरफ जो मैंने रखा हूँ ये एक Shop के हिसाब से रखा हूँ, दुकान के हिसाब से। आप यहाँ पे रोड का दोनों तरफ शटर लगा के दुकान भी बना सकते हैं इसे, ठीक है। ये हमारा शटर हो गया, इधर भी हम शटर लगाएंगे, दोनों तरफ शटर लगा के आप दुकान घर बना सकते हैं। और आप चाहे तो इसे बेडरूम भी बना सकते हैं, आपका दुकान का ज़रूरत नहीं रहेगा तो, ठीक है, दुकान नहीं चाहिए तो ओके। और ये जो मैंने यहाँ पे ग्रिल रखा हूँ, यहाँ पे एंट्री रहेगा, ये हमारा मेन डोर है। एंट्री करके पहला आपको मिलेगा सीढ़ी छत के ऊपर जाने के लिए, ये हो गया। फिर राइट टर्न करेंगे, फिर राइट टर्न करके छत के ऊपर जाएंगे। इसके बाद ये जो सीढ़ी का चौड़ाई है ये तीन फीट है। इसके बाद इधर आएंगे तो ये रहा हमारा मेन गेट जो हमारा घर को एंट्री करने के लिए। ये है बड़ा सा हॉल जिसका चौड़ाई रहेगा बारह फीट और लंबाई रहेगा पंद्रह फीट, ठीक है। इसके बाद हम जब राइट की तरफ देखेंगे तो स्पेस मिलेगा और ये छोटा सा जो रूम है ये हमारा Puja room जिसका चौड़ाई रहेगा चार फीट और लंबाई रहेगा पाँच फीट। और यहाँ पे ये रहा हमारा Kitchen, पूरा वास्तु के हिसाब से बनाया हूँ और इसकी चौड़ाई रहेगा सात फीट और लंबाई रहेगा नौ फीट सात इंच, ठीक है। इसके बाद इधर आएंगे, इसके आमने सामने ये बहुत सारे स्पेस है तो हम ऐसे भी प्रॉपर यूज कर पाएंगे। यहाँ पे चाहे तो हम एक वॉश बेसिन लगा लेते हैं, ठीक है, वॉश बेसिन। और यहाँ पे आप जो वॉशिंग मशीन वगैरह भी रख पाएंगे। और ये हो गया हमारा एक मास्टर बेडरूम जिसका चौड़ाई रहेगा बारह फीट और लंबाई रहेगा बारह फीट, बारह बाय बारह का। और इसके साथ एक Attached टॉयलेट कम bathroom है जिसका चौड़ाई रहेगा तीन फीट दस इंच और लंबाई रहेगा सात फीट, ओके। इसके बाद इधर आएंगे तो ये हो गया हमारा Common टॉयलेट कम bathroom जिसका चौड़ाई रहेगा चार फीट और लंबाई रहेगा सात फीट, ठीक है। और इधर इसके अपोजिट साइड में ये रहा हमारा दूसरा बेडरूम, ठीक है, जिसका चौड़ाई रहेगा ग्यारह फीट और लंबाई रहेगा बारह फीट, ओके।
इसके बाद ये बाहर की तरफ आउटसाइड और पीछे की तरफ ये जो हमारे स्पेस छोड़े हैं ये ओ टी एस रहेगा, ओपन टू स्काई। तो इसका जो चौड़ाई रहेगा ये रहेगा चार फीट और जो लंबाई रहेगा यहाँ से यहाँ तक कि ये हो गया हमारा तेरह फीट का। तो आपको ये स्पेस मिल जाएगा आउटर साइड यूज करने के लिए। इसके बाद यहाँ पे जो स्पेस है आप इसे ब्रेक वगैरह बना के भी यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। और ये हो गया हमारा एक छोटा सा स्टोर जिसका चौड़ाई रहेगा छः फीट और लंबाई रहेगा सात फीट, सात बाय छः का स्टोर हो गया। और ये हो गया हमारा और एक बेडरूम, ठीक है। इसका चौड़ाई रहेगा दस फीट और लंबाई रहेगा बारह फीट, दस बाय बारह का तीसरा बेडरूम है ये। तो फ्रेंड्स ये जो मैंने सब बनाया है ये आप ये वाला दरवाज़ा क्लोज करके यहाँ पे आप दरवाज़ा लगा सकते हैं यहाँ पे, तो ये अंदर का हो जाएगा एक बेडरूम। तो फ्रेंड्स ये रहा आपका पूरा प्लान। आशा करता हूँ आपको मेरा ये प्लान, मेरा ये वीडियो ज़रूर पसंद आया होगा। तो एक लाइक करना, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना और अभी तक मेरा चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर देना। और ये वीडियो देखने के बाद मेरा ये प्लान कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताना। Okay, thank you.